नमस्कर दोस्तों इस वीडियो में आपके साथ हैजार्स ऑफ ग्लास इंडेस्टीज याने कि ग्लास इंडेस्टीज के अंदर कुंसा-कुंसा खत्रा रहता है इसके बारे में बात करने वाला हूं सब्केर खत्रार है ओसके बारे मेरे में इसके बारे में सर्फिक्रेद ओनेलगोदेंडेसाइट उस्के बारे में बता न रहता फिर्स्तों पॉल अस्टेंट्डेंज हिंस अले टास इनन पर यहां दिर्ट इंडेस्ट इस बनते वहाँ पर उन स्को तो ट्रांस्पोर्टिंग करते है तभी ज्यादा याने कि एंडलिंग बेन्यूल एंडलिंग जो करते है या उसको एक जगह से दूसरी जगह पर मुह करना है तो ज्यादा तर उसमें वहीं पर एक्सिडन होने का चांसिस रहता है और बर्न इंज्यूरी याने कि जब वो बन रहा होता है तब उसका temperature ऌए है ह है उसकी बज़े से बन इंज्यूरी भी होती है ग्लास एक्सपोस डूरिंग the manufacturing याने किज़ सब्सक्राइब आपको उसके दर्मीयन भी Oh मैनेफ। हो रहा एतक हाइप हाय ट्म्रश्यूरी रहता है उसकी बज़े से भी कभी कभी वहां पर होने का chances है flying glass may cause penetration wound and serious eye injury याने कि glass का कुछ particle जो है flying करता है तो उसकी बज़र से भी आपको कभी-कभी eye injury या serious injury भी होने का chances है दोस्तों वीडियो में आके बढ़ने से पहले में एक बात बताना चाहूंगा अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा और बाजू में दिये बेल आइकोन को प्रेस कर दिजेगा जैसे ही मेरी चैनल पर नया वीडियो आएगा आप तक notification सबसे पहले पहुंच जाएगा दूसरी बात इस वीडियो का description box में आपको सेप्टी रिलेटेड वीडियो टाइटल के साथ लिंक मिल जाएगा उसमें आगर आप देखना चाहते तो देख सकते तीसरी बात अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना मत बुलिएगा और दोस्तों के साथ शेर कर दिजेगा आप वीडियो में अकर from mixing of raw material containing red lid 6. alkaline dust such as soda and potas may cause nasal ulceration and skin irritations 7. fuels and product of combustion one of the hazard of maintenance work 8. glass blowing by mouth may cause deformity of checks and damage to mouth and teeth 9. number caustic burn due to skin irritant 10. number silica is the largest component in commercial glass manufacturing which creates a silicosis disease याने कि silica का main जो raw material है वो silica है और silica की बज़े से काफी सरा materials वहाँ पर use होता है इसकी बज़े से silicosis नाम का disease जो वहाँ पर काम कर रहा है उसको वने का संभव रहता है इलियोन नमबर noise hazards from pneumatic vibrator, compressor, blower, motor and dust collectors याने कि वहाँ पर आवाज का hazards भी रहता है आवाज की बज़े से खत्रा रहता है जिसमें pneumatic vibrator चलता है, compressor, blower रहता है, motors and dust collectors का use होता है operation के time पे तब ही आवाज का खत्रा रहता है उसकी बज़े से आपको hearing loss हो सकता है Thank you दोस्तो